रन्यवाद, आप मैं अमारे माननी प्वधानमंत्री चीज से अन्रोद करूँगा कि हमें अंपूतित करें। जय जगन्नात। जय मास्वलेश्वरी। ओडिशार। भाई भावणी। मानकुमोर जुहार। नुवावर्स, समस्तक पाईं, मंगल मैं है उू। ओडिशा के माननी राजपाल, प्रफसर गनेशिलाल जी, मुख्यमंत्री मेरे मित्र स्रिमान नविन पतनायक जी, केंद्रिये केमिनेट में मेरे सहयोगी, डॉक्टर रमेश पोखरियाल निशंग जी, ओडिशा के ही रतन बाई दर्मेंद्र प्रदान जी, प्रताप सारंगी जी, ओडिशा सरकार के मंत्री, सांसत और विधायगण, आयायम संबलपूर की चैर परसन, स्रिमती अरुंदती भटाचारी जी, डारेक्टर, प्रोफिसर्स, मादेव, जैस्वाल जी, फैकल्टी स्टाफ और मेरे सभी युवा साथियों, आज, आयायम केंपस के सिलान्यास के साथ ही, ओडिशा के युवा सामर्थ को, मजबूती देने वाली, एक नविन शिला भी रखी गई है, आयायम संबलपूर का पर्मानेंट केंपस, ओडिशा की महान संस्कृति और संसाधनों की पहचान के साथ, ओडिशा को मेनेजमेंट की दुनिया में नई पहचान दिलाने वाला है, नए वर्ष के शुरुवात में इस सुभारंब ने हम सब के आनन्द को दो गुना कर दिया है, साथियों बीते दसकों में एक ट्रेंट देश ने देखा, बाहर बने मल्टीनेशनल्स बड़ी संख्या में आए और इसी धर्ती पर आगे भी बड़े, ये दसक और ये सदी भारत में नए नए मल्टीनेशनल के निर्मान का है, भारत का सामर्थ दुनिया में च्छा जाए, इसके लिए ये उत्तम कालखंड आया है, आज के स्टार्ट अप ही कल के मल्टीनेशनल्स है, और ये स्टार्ट अप्स जादा तर किन शहरों में बन रहे हैं, जिनने हम आम तोर्प के भाषा में टियर टू, टियर थ्री सिटीज कहते हैं, आज स्टार्ट अप्स का उभार उन जगह पे देखाबने को मिलता है, इन स्टार्ट अप्स को भारतिय युवाओं की नई कंपनियों को, और आगे बढ़ने लेकिये, उसके लिए बहतरीन मैनेजर्स चाहिए, देश के नए ख्षेत्रों में, नए अनुभव लेकर निकल रहे मैनेजमेंट एक्षपर्ट्स, भारत की कंपनियों को नई उचाई देने में बड़ी भूमी का निपाएंगे, साथियों मैं कहीं पढ़ रहा था कि इस साल कोवीर संकट के बावजुद, भारत ने पिछले सालों की तुलना में ज्यादा यूनिकॉन दिये हैं, आज खेती से लेकर स्पेस सेक्टर तक जो अभूत्पुर्व रिफॉंस किये जा रहे हैं, उनमें स्टार्ट अफ के लिए स्कोप लगातार बढ़ रहा है। आपको इन नई संभावनाओं के लिए खुद को तयार करना है। आपको अपने केरियर को भारत की आशाओं और आख्यांशाओं के साथ जोड़ना है। इस नए दसक में ब्रांड इंडिया, ब्रांड इंडिया को नई ग्लोबल पहचान दिलाने की जिम्मादारी हम सब पर है, विशेश रुप से हमारे नवजवानों पर है। साथियों, आयायम संबलपुर का धे मंत्र है, नव सर्जनम, सुचीता, समावेशत अद्वम, यानि इनोवेशन, इंटीग्रिटी और इंक्लूजिवनेश। आपको इस मंत्र की ताकत के साथ देश को अपनी मेनेजमेंट स्किल दिखानी है, आपको नए निर्मार को तो प्रोचाइट करना ही है, सभी के समावेश पर भी जोड़ देना है, जो विकास की दोड़ में पीछे चुट गया है, उसे भी साथ लेना है। जिज जगह पर आएम का पर्मनेंट केंपस बन रहा है, वहां पहले से मेडिकल युनिवर्सिटी है, इंजिनेरिंग युनिवर्सिटी है, तीन और युनिवर्सिटी है, सैनी स्कूल भी है, CRPF और पुलिस के रेनिंग इस्टिटूट भी है, जो लोग संबलपूर के बारे में जादा नहीं जानते, वो भी अब अंदाज लगा सकते हैं, कि IIM जैसे प्रतिशित संसान के बनने के बाद, ये खेत्र कितना बड़ा एजुकेशन हब बनने जा रहा है, संबलपूर, IIM और इस खेत्र में पढ़ने वाले स्टूडेंस, प्रफेशनल्स के लिए, सबसे खास बात ये होगी, कि ये पूरा इलाका ही, एक तरह से आपके लिए एक प्रैक्टिकल लेब की तरह है, ये जगह प्राकृतिक रुप से इतनी भव्य है, ओडिशा का गवराव, हिराकुन मांद, आपसे कोई जादा दूर नहीं है, बांच के पास देवरीगड सेंचुरी, अपने आप में खास्तो है ही, इसके बीच में वो पुंडेस्थान भी है, जिसे वीर सुरेंद्र साइजी ने अपना बेस्ट बनाया था, इस एरिया के टुरिजम पोटेंशल को और बढाने के लिए, यहां के स्टूडेंट्स के आइडियास और मेनेजरियल स्कील बहुत काम आ सकते हैं, ऐसे ही संबलपूरी टेक्स्टाइल भी बेश विदेश्ट में मश्वूर है, बांधा इकत, बांधा इकत फैब्रीक, उसका यूनिक पैटरन डिजाइन और टेक्शर बहुत ही खास हैं, इसी तरह इस खेत्र में हैंडी क्राप का इतना काम होता है, सिल्वर फिलिग्री, पत्थरों पुर्नकासी, लकडी का काम, ब्रास का काम, हमारे आदिवासी भाई भेहन भी इसमें बहुत पारंगत है, आयायम के छात्र छात्राओं के लिए संबलपूर के लोकल को बोकल बनाना, उनका एक एहम दाईत्व है, साथियों, आप ये भी भली भाती जानते हैं, कि संबलपूर और उसके आसपास का इलाका, अपनी मिनरल और माइनिंग स्ट्रेंज के लिए भी जाना जाता है, हाई ग्रेड आइरन हो, बॉक्साइट, क्रोमाइट, मेंगेनीज, कोल, लाइम स्टोन से लेकर, गोल, जेम स्टोन, डाइमन, यहां की प्राकृतिक संपदा को अनेक गुना बढ़ाते हैं, देश के इन नेचरल एसेश को बहतर मैनेजमेंट कैसे हो, कैसे यह पूरे छेत्र का विकास करें, लोगों का विकास करें, इसे लेकर भी आपको नए आइडियाज पर काम करना है, साथ क्यों, यह मैंने आपको कुछी उदान दिये हैं, उडिशा में बनसंपदा, खनीज, रंगबती, संगीत, आदिवासी आर्ट और क्राप, स्वभाव कभी गंगाधर, महर की कविताएं, क्या नहीं है उडिशा के पास, जब आप में से अनेक साथी, संबल पूरी टेक्स्टाइल, या फिर कटक की फिलिगरी कारीगरी, अपने काउशल का इस्थमाल करेंगे, यहां के टूरिजम को बढ़ाने के लिए काम करेंगे, तो आत्मंदिर भर भारत अभ्यान के साथ ही, ओडिशा के विकास को भी और गती मिलेगी, और नए उचाएं मिलेगी, साथियों, लोकल को ग्लोबल बनाने के लिए, आप सभी आयम के युवा साथियों को नए और इनोवेटिव समाधान तलासने हैं, मुझे विश्मास हैं, हमारे आयम्स आत्मंदिर भरता के देश के मिशन में स्थानिय उत्पादों और आंतराश्टिय कोलिबरेशन के बीच ब्रीज का काम कर सकते हैं, आप सभी का जो इतना विशाव और दुनिया के कौने में कौने में भैला अलूमनाई नेट्वर्ग है, वो भी इसमें बहुत मदद कर सकते हैं, साल 2014 तक हमारे हाँ 13 IIM थे, अब देश में 20 IIM है, इतना बड़ा टैलेंट पूल आत्म निर्भर भारत अभ्यान को बहुत विस्तार दे सकता है, साथियों, आज दुनिया में ऑपर्चुनिटीज भी नहीं हैं, तो मेनेजमेंट की दुनिया के सामने चैलेंजिज भी नहीं हैं, इन चैलेंजिज को भी आपको समझना होगा, अब जैसे एडिटीव प्रिंटिंग या थे 3D प्रिंटिंग पूरीडी प्रोड़क्शन एकोनोमी को ही चेंज कर रही है, अभी आपने न्यूज में सुना होगा, पिछले महिने ही एक कमपनी ने चैन्नई के पास एक पूरी दो मंजिला इमारत को ही 3D प्रिंट किया है, जब जब प्रोड़क्शन के तरीके बदलेंगे, तो लोजिस्टिक्स और सप्लाई चेंज से जुड़ी व्यवस्ताओं में भी बदलाफ होगा, इसी तरह टेक्नलोजी आज हर जियोग्राफिकल लिमिटेशन को दूर कर रही है, एर कनेक्टिविटी ने 20 सथी के बिजनेस को जिमलेस बनाया, तो दिजिटल कनेक्टिविटी 21 सथी के बिजनेस को ट्रांस्ट फॉर्म करने वाली है, work from anywhere के concept से पूरी दुनिया global village से global workplace में बदल गई है भारत ने भी इसके लिए हर जरूरी reform बीते कुछ महिनों में तेजी से किये है हमारी कोशिश है कि हम ना सिर्फ समय के साथ चले बलकि समय के पहले चलने की भी कोशिश करें साथियों जैसे काम के तरीके बदल रहे हैं वैसे ही management skills की demand भी बदल रही है अब top-down या top-heavy management के बजाए collaborative, innovative और transformative management का समय है यह collaboration अपनियों के साथियों के साथ जरूरी है ही इसलिए आज जितना human management जरूरी है उतना ही technological management भी आवशक है मैं तो आप से भी और देश भर के I.M. से और business management से जुड़े दूसरे स्कुलों से एक आगरे करूँ है कोरोना संक्रमन के इस पूरे दौर में टेक्नोलोजी और टीम बर्क की भावरता से देश ने कैसे काम किया किस प्रकार से 130 करोड देश वाश्यों की सुरक्षा के लिए कदम उठाये गए कि जिम्मेवालिया उठाई देए कि कॉलोब्रेशन किया गया जन्भागिदारी का भ्यान चला गया इंसाने विश्यों पर रिसर्च होना चाहिए डॉक्मेंट तैयार होने चाहिए एक सो तीस करोड के देश ने कैसे समय समय पर इनोवेट किया कैपेसिटी और कैपेबिलिटी को कैसे भारत ने बहुत कम समय में ही एक्ष्पांड किया इनसे मैनेजमेंट का बहुत बड़ा सबक है कोवीड के दौरा देश ने पी-पी-ई कीट का मास्क का वेंटिलेटर का पर्मनेंट सोलूशन निकाल दिया है साथियों हमारे यहां एक परंपरा बन गई थी कि प्रॉब्लेम सॉल्विंग के लिए शौर्ट टम एप्रोज अपनाई जाए देश अब उस सोच से बहार निकल गया है अब हमारा जोर तत्कालिक जरूरत और जरूरतों से भी आगे बढ़कर लॉंग टर्म सॉलूशन पर है और इसमें मेनेजमेंट का भी एक बहुत अच्छा सबक सिखने को मिलता है हमारे बीच में अरुंददी जी मौझूद है देश में गरीबों के लिए जनदन खातों के लिए किस तरह की प्लानिंग हुई किस तरह इंप्लिमेंटेशन हुआ इसका मेनेजमेंट किया गया इस पूरे प्रोसेस की तो वो भी गवा रही है कि उसमें वो बैंक समालती थी जो गरीब कभी बैंक के दरवाजे तक नहीं जाता हो ऐसे 40 करोड से जादा गरीबों के बैंक एकाउंट खोलना इतना भी आसान नहीं है और ये बाते में आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि मैनेजमेंट का मतलब बड़ी-बड़ी कंपनियां समालना ही नहीं होता सच्चे अर्थ में तो भारत जैसे देश के लिए मैनेजमेंट का मतलब जिंदगियां समालना भी होता है मैं आपको एक और उदहर देता हूं और इसलिए हम है कि वोड़ी से कही संतान भाई धर्मेंदर प्रदान जी की इसमें बड़ी भूमवी का रही है साथियों हमारे देश में रसोई गैस आजादी के करीब करीब दस साल बात आही गई थी लेकिन बात के दसकों में रसोई गैस एक लगजरी बन गई रहिशी लोगों की प्रतिश्चा बन गई लोगों को एक गैस कनेक्शन के लिए इतने चक्कर लगाने पड़ते थे इतने पापड बेलने पड़ते थे और फिर भी उन्हें गैस नहीं मिलती थी हालत यह थी कि साल दोहजार चौदा तक आज से च्वे साल पहले दोहजार चौदा तक देश में रसोई गैस की कवरेज सिरफ 55 परसंट थी जब एप्रोच में पर्मनेंट सॉलूशन का भाव नहो तो यही होता है साट साल में रसोई गैस की कवरेज सिरफ 55 परसंट अगर देश इसी रप्तार से चलता तो सबको गैस पहुंचने में यह शताब्दी भी आधी और बित जाती दो हजार चौदा में हमारी सरकार बनने के बाद हमने तय किया किसका पर्मनेंट सॉलूशन करना ही होगा आप जानते हैं आज देश में गैस कवरेज कितनी है 98 प्रतिशत से भी जादा 98 परसंट से भी जादा और यहां मेनेजमेंट से जुड़े आप सभी लोग जानते हैं कि शुरुवात करके थोड़ा बहुत आगे बढ़ना आशान होता है असली चलेलेंज होता है कवरेज को 100 परसंट बनाने में कि साथियों फिर सवाल यह है कि हमने यह कैसे प्राथ्थ किया कैसे ऐचईव किया है यह आप मेनेजमेंट के साथ्कों के लिए बहुत अच्छी केस्टोड़ी है इस साथियों हमने एक take problem को रखा एग तरफ परमनेंट सोलूशन को रखा जुनोवती थी नए डिस्टिबुटर्स की, हमने दसजार नए गैस डिस्टिबुटर कमिशन किये, चुनोती थी बॉटलिंग प्लांट कैपसिटी की, हमने देश भर में नए बॉटलिंग प्लांट लगाए, देश ठीक्षमता को बढ़ाया, चुनोती थी इंपोर्ट टर्मिनल कैपसिटी की, हमने इसे भी सुधारा, चुनोती थी पाइप्लाइन कैपसिटी की, हमने इस पर भी हजारो करोड रुपे खर्च किये, और आज भी कर रहे हैं, चुनोती थी गरीब नाभर्थियों के चयन की, हमने ये काम भी पूरी पांदर सिता से किया, विशेश तोर पर उज्वला योजना शुरू की, साथियों, पर्मनेंट सॉलूशन देने की इसी नियत का नतीजा है, कि आज देश में 28 करोड से जादा गैस कनेक्शन है, कि दोहजार चौदा से पहले देश में 14 करोड गैस कनेक्शन थे, सोचिए, साथ साल में 14 करोड गैस कनेक्शन, हमने पिछले 6 वर्षों में देश में 14 करोड से ज़्यादा गैस कनेक्शन दिये हैं, अब लोगों को रसोई गैस के लिए भागना नहीं पड़ता, चक्कन नहीं लगाना पड़ता, यहां उडिसा में भी उजवला योजना की वेज़े से करीब करीब पचास लाग गरीब परिवारों को गैस कनेक्शन मिला है, इस पूरे अभ्यान के दोरान देश ने जो कैपसिटिव बिल्डिंग की उसी का नतीजा है कि उडिसा के उननिस जिलों में सीटी गैस डिस्टिपिशन नेट्वर्क तैयार हो रहा है, साथियों, यह उदाहरन मैंने आपको इसलिए भी समझाया, क्योंकि जित्रा आप देश की जरुरतों से जुड़ेंगे, देश की चुनोतियों को समझेंगे, उतने ही अच्छे मेनेजर्स भी बन पाएंगे और उतने ही अच्छे उप्तम सॉलूशन भी दे पाएंगे, मैं समझता हूँ, हाइर एजुकेशन जे जुड़े समस्तानों के लिए जरूरी है, वो सिर्फ अपनी एक्सपर्टाइज तक ही फोकस न रहें, बलकि उनका दायरा व्यापक होना चाहिए, इसमें बड़ी भूमी का महां पढ़ने आने वाले स्टूरेंज की होती है, नई नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में, ब्रॉड बेज, मल्टी डिसिप्लिनेरी, होलिस्टिक एप्रोच पर बल दिया गया है, प्रॉफेशनल एजुकेशन के समाज के साथ जो साइलोस आ जाते से, उनको दूर करने का प्रयास किया जा रहा है, हम राष्ट के विकास के लिए हर किसी को में स्ट्रिम में मुख्य धाना में लाना चाहते हैं, ये भी तो इंक्लूजिव नेचरी है, मुझे भरोसा है, आप इस वीजन को पूरा करेंगे,